देखिए, कभी भी कोई बहुत बड़ा जो है अगर कुछ कांड हो जाता है तो पुलिस से अगर उम्मीद नहीं लगाई जाती है तो फिर लोग कहते हैं कि भैया ये केस सीबीआई को दे दो कि पुलिस भैया यहाँ पे बायस हो सकती है। एक केस मैं पढ़ रहा था, कल न्यूज़ में आया था, उसमें क्या हुआ था कि सीबीआई ने 400 किलो लगभग जो है सोना सीज किया था, कुछ मामला था उसमें एमएमटीसी और एक और कंपनी थी। अब उसमें क्या है कि मद्रास हाईकोर्ट में ये गया है केस। एक्चुअली मामला जो था कि सीबीआई ने जब सीज किया तो वो क्रिमिनल केस वापस ले लिया गया, तो अब उनसे बोला गया कि भैया जो है सोना वापस कर दो। अब यहाँ पे समस्या ये आ गई कि सीबीआई के पास से 103 किलो सोना जो है वो गायब हो गया। ठीक, अब इसमें <laughs> क्या हो रहा है कि ये कोर्ट में केस गया तो उन्होंने कहा कि भैया क्यों नहीं आपने जो है थेफ्ट केस रजिस्टर किया। सीबीआई के लिए कि इनके जो एक्ट है स्पेशल जो दिल्ली पुलिस वाला एक्ट है उसके तहत इनके पास पावर नहीं है, वो सिर्फ लोकल पुलिस के पास है। लेकिन सीबीआई कह रही है कि भैया ये केस जो है ये इन्वेस्टिगेशन का या तो आप दूसरे स्टेट की सीबीआई को दे दो या फिर एनआईए को दे दो, क्योंकि इससे सीबीआई की साख को खतरा है अगर लोकल पुलिस इन्वेस्टिगेट करेगी। मद्रास हाईकोर्ट ने बोला है कि भैया ऐसा कुछ नहीं है, सारे लोग ऐसे ही हैं, सारे लोग सेम है भारत के संविधान के हिसाब से। और उनके अगर आप कमेंट पढ़ो तो उन्होंने बोला ऐसा नहीं कि सीबीआई के सारे ऑफिसर्स के जो है सिर्फ सींग होते हैं और बाकी पुलिस वालों की सिर्फ पूछ होती है, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, सब लोग बराबर हैं। और अगर आपने गलत नहीं किया है तो अग्नि परीक्षा देने के लिए तैयार हो जाओ। जैसे सीता मैया की अग्नि परीक्षा हुई थी वैसे आपकी भी होगी। अगर आप सही निकल गए तो बहुत बढ़िया, और नहीं निकले तो फिर जो है बताओ कि कांड हुआ कैसे। तो ये समस्या है। लेकिन वैसे आपको क्या लगता है कि सीबीआई की क्या जांच मतलब लोकल पुलिस नहीं कर सकती? तो मुझे तो नहीं लगता है ऐसा कुछ होना चाहिए। अरे पुलिस वाले अगर जो है क्राइम ब्रांच जो पुलिस वाली है वो लोग अगर सीबीआई ने कुछ गलत नहीं किया तो इसमें ऐसा क्या मतलब जो है साख उनकी हट जाएगी। ये बिल्कुल इलॉजिकल चीज हो गई एक डेमोक्रेसी में, जब एक तरफ हमारा संविधान कहता है कि सब लोग बराबर हैं, उसके बाद जो है दूसरा ये लोग सीबीआई वाले या फिर कोई आईएएस पीसीएस या ऐसे लोग हो जाते हैं, वो अपने आप को अधिकारी समझने लगते हैं। ये बड़ी समस्या है और ये बड़ी जो है विचित्र बात लगती है। ये मेरे पास कई सारे फोन आते रहते हैं मेरी कॉलिंग वालों के पास। एक अभी थोड़े दिन पहले किसी अधिकारी का फोन आया था, मेरे पास रिकॉर्डिंग भी है उनकी। उनके यहाँ से कोई जो है उनके सबॉर्डिनेट ने फोन किया होगा हमारे यहाँ, और वो कह रहे थे कि ज्ञान सर से बोलो कि जो है बात करनी है उनसे। तो उन्होंने हमारे कॉलिंग वाले ने बोला कि भैया आपको जो बात करनी है आप बताओ, हम ज्ञान सर को पहुंचा देंगे, हम खुद व्हाट्सएप पे ज्ञान सर से बात करते हैं। मैं देखिए मैं कॉल नहीं लेता हूँ किसी की, मैं माफी चाहूंगा इस बात के लिए, क्योंकि मेरा काम ऐसा है, मैं पूरे दिन अपने काम में बिजी रहता हूँ। जब मैं जो है कमेंट के जवाब देता हूँ, कुछ कुछ के नहीं दे पाता हूँ, दस परसेंट ही जवाब देता हूँ, दे पाता हूँ बस। ठीक, कॉल अगर लेने लगूंगा तो काम कैसे करूंगा, मेरा काम ही ऐसा है। तो इसलिए अब वो कहने लगा कि जो इनका सबॉर्डिनेट की भैया वो अधिकारी हैं, वो कैसे जो है आप, उसने बोला मेरे कॉलिंग वाले ने कि आप उनसे कह दो कि जो भी बात हो ज्ञान सर को व्हाट्सएप कर दें। तो उसने बोला कि यार वो इतने बड़े अधिकारी हैं, वो कैसे व्हाट्सएप कर देंगे, यार आप कैसी बात कर रहे हो। <laughs> मतलब उसने कहा कि वो जो है धमकी देने लगा वो कि आप बताओ कानपुर में किस थाना क्षेत्र में हो, हम वहां पे पुलिस बुलवा के जो है उठवा लेंगे। तो हमारे कॉलिंग वाले ने बोला कि भैया ऐसा है, हमारे पास जो है मंत्रियों तक की कॉल आती है, और ये सही बात है। जैसे मुख्तार अब्बास नकवी जी हैं जो उनके एक कजिन है कोई शायद, या उनके कोई रिलेटिव है, वो हमारे पेड ग्रुप के मेंबर रह चुके हैं। और एक और हैं, एक पाठक जी हैं, वो एमएलए हैं, उनके भी हैं ऐसे पेड ग्रुप के मेंबर। तो मतलब इसमें आप ये समझिए कि जो अधिकारी है, आईएएस पीसीएस है, सीबीआई वाले हैं, ये लोग अपने को मतलब अलग ही लेवल पे समझते हैं कि जैसे ये संविधान के दायरे से दूर है। मतलब जो हम लोग हैं वो कीड़े मकोड़े हैं, हम जो सिविलियन जनता है उसको ये लोग मतलब ठीक है आप लोग जो है अच्छा काम करते हो, आप लोग को अप्रिसिएशन मिलता है, आपके पास पावर होती है, अथॉरिटी होती है, लेकिन इसका ये मतलब थोड़ी ना है कि आम जनता कीड़ा मकोड़ा है।
ये एक बड़ी समस्या है। ऐसे ही यहाँ पे केस है कि जो सीबीआई वाले हैं वो कोर्ट से कह रहे हैं कि हमें भैया, हमें लोकल पुलिस से आप ना इन्वेस्टिगेट करने दो। क्यों नहीं करने दो भैया? अगर गलती आपने नहीं की है, अगर देखिए कोई गलती नहीं की हो तो फिर उसको डरना ही नहीं चाहिए कहीं, ठीक है। लेकिन अगर गलत है, चोर की दाढ़ी में तिनका होता है, अगर मतलब कुछ ऐसी चीजें हो रही मतलब कि कुछ ना कुछ तो दिक्कत हुई है, ये एक बड़ी समस्या है। हमारे पास कई सारे, जब मैं यूपी पीसीएस के, क्योंकि कई बार यूपी पीसीएस के कुछ मुद्दे में उठा देता हूँ, अब कुछ बड़े अधिकारियों को और कुछ शायद और कुछ शायद ये जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं एमएलए और एमपी, इनको भी कई बार पसंद नहीं आते हैं। अब देखिए नहीं पसंद आते हैं तो इसमें मैं मदद नहीं कर सकता हूँ। मेरा भी जो है, मुझे भी अपने फंडामेंटल राइट पता है पूरे, और संविधान के दायरे में रह के सारी चीज़ें मैं करता हूँ, सारे टैक्स पे करता हूँ, एक एक रुपया, एक पूरा मेरा क्लीन रिकॉर्ड है। इसीलिए कई बार जो है गवर्नमेंट और इन लोगों को लगता होगा कि इसका पूरा क्लीन रिकॉर्ड है तो अब इसको वैसे तो फंसाया जा नहीं सकता है। तो वो क्या करते हैं, वो हमारे कॉल वालों को या फिर मुझे व्हाट्सएप पे धमकी देने की कोशिश करते हैं, ठीक है। वो खुद नहीं देते हैं कभी, वो दिलवाते हैं धमकी। तो ये मुझे पता चल जाता है कई बार जो है, अब जैसे ये कॉल आई मेरे पास, ये किसी अधिकारी, कोई जो है पता नहीं क्या जज थे कहीं के, और उन्होंने उनके सबॉर्डिनेट ने कॉल किया था। वो कह रहा था कि वो नहीं, वो व्हाट्सएप नहीं कर सकते हैं, मतलब कि वो इतने बड़े हैं, वो संविधान से इतने ऊपर हैं कि वो अधिकारी हैं या जज हैं जो भी हैं, वो आपको जो है, आपको वो बोलेंगे तो आपको उनको कॉल करनी पड़ेगी। मतलब मैं उनको कॉल करूँ, कॉल काम उनका है, समझ रहे हो बात आप, उनका काम है कोई और मैं उनको कॉल करूँ कि हाँ जी बस बताइए सर कि कैसे मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। अब देखिए ये लुल्लू पुंजू और ये जो बटरिंग वटरिंग जो पत्ते चाटी है, ये वही करे जो सरकारी हो। जब मुझे जो है, मैं सरकारी आदमी हूँ ही नहीं, मैं प्राइवेट इंडिविजुअल हूँ, मैं सारे काम अपने संविधान के दायरे में लेके करता हूँ, सारे टैक्सेस पे करता हूँ, सारे कानून मानता हूँ। अभी दिवाली में पटाखा बैन हुआ, मैंने नहीं खरीदा, मन बहुत था। तो जब ये मैं एक नॉर्मल सा नागरिक हूँ, मैं मामूली सा यूट्यूबर हूँ और मैं प्राइवेट इंडिविजुअल हूँ, मुझे कोई सरकार पैसा नहीं देती है, तो मैं सरकार की पत्ते चाटी क्यों करूँ या फिर अधिकारियों की क्यों करूँ या फिर किसी एम पी एम एल ए की क्यों करूँ? भैया मेरे जो है, मेरा काम है स्टूडेंट को सर्व करना, सिलेक्ट करवाना, बस उसके लिए जो मैं पैसे चार्ज करता हूँ पेड ग्रुप में और वीडियो देता हूँ फ्री। तो इसके लिए मुझे किसी गवर्नमेंट अधिकारी को या फिर एम एल ए एम पी को क्यों जो है पत्ते चाटी करने की जरूरत है? आपको लगता है कि मुझे ऐसा कुछ करना चाहिए? इसीलिए मेरे इस सनकी नेचर के चक्कर में कई लोग जो है हमसे बड़े खफा बैठे रहते हैं और बहुत दुखी रहते हैं। मैं क्या करूँ यार, अब इसमें जो है ज़्यादा दुखी रहते हो तो थोड़ा ज़्यादा खाना खा लिया करो, यही हो सकता है। और जो बाकी आपसे जो बनते हैं बड़े वो आप कर लीजिए, इसमें क्या बोला जाए बताइए। एक ही ज़िंदगी है, ऐसे जो है डर दब के रहना हमने सीखा नहीं है, और कोई जो है गलत काम मैं करता नहीं हूँ, सारी चीज़ें लॉजिकल और कानून के दायरे में रह के करता हूँ। अब भैया जिसको अच्छा लगे बुरा लगे, ऐसा ही है सब कुछ और ऐसा ही चलेगा आगे भी। आप लोगों को पता नहीं है, आप लोग के इशू उठाने के चक्कर में मुझे कई लोगों ने इतना ट्रोल किया है फेसबुक पे, यूट्यूब पे। कई बार जो है मुझे लगता है कई बार I S I P S और ये इस, इस, इस स्तर के अगर अधिकारी भी जब ट्रोल करने लगते हैं, और कई लोग जो है कॉल करके धमकाना चाहते हैं, कई बात भी करना चाहते हैं, कई शायद अप्रिशिएट भी करना चाहते हूँ, लेकिन मेरी मजबूरी है कि मैं कॉल नहीं उठा सकता हूँ, इसलिए जो है कॉलिंग में बड़ी समस्या हो जाती है कई लोगों को। कई लोग जो है कल एक, एक और वो बात हुई व्हाट्सएप पे किसी ने जो है बोला कि भैया आप अपने एडुकेटर की जो है नंबर शेयर कर दो। अब हमने कहा भैया ये राइट टू प्राइवेसी है आर्टिकल 21 के तहत, आप जानते हैं ना फंडामेंटल राइट में राइट टू प्राइवेसी भी एक फंडामेंटल राइट है। तो अब हम कैसे एडुकेटर की भैया इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं? कह रहे हैं कि भैया एक फलाना जो ऑनलाइन का नंबर वन है वो तो करता है, हमने कहा कि वो करता होगा, हम क्या करें, हमारी पॉलिसी अलग है। हमारे एडुकेटर ने अगर हमको मना कर रखा है कि भैया उसकी इन्फॉर्मेशन लीक नहीं होनी चाहिए, कई सारी गर्ल्स हमारे साथ जो है पढ़ाती हैं, अब वो मना कर देती हैं कि भैया क्यों नंबर दिया जाए उनका, तो इसमें भी जो है वो चिढ़ गया, कहने लगा कि यार अब ये हमारा राइट है। हमने कहा हमको राइट और रॉन्ग मत बताओ, अगर कोई फ्री की चीज दी जा रही है, जब फ्री का भंडारा है तो आप क्या ये कहोगे कि हमें उस होटल का खाना चाहिए? फ्री के भंडारे में जो है कमी नहीं निकाली जाती है। सारी चीजें हमने वीडियो बिल्कुल फ्री कर रखे हैं, एड फ्री तक। अब ये भी नहीं कोई कह सकता है कि यूट्यूब में एड से तो तुम कमाते हो लाखों, इसीलिए मैंने एड फ्री किए हैं, इसलिए। और एक और चीज, वो जो एक है हर जगह घुस जाता है ना, हर जगह जो है सारे एडवर्टीजमेंट में उनके एडवर्टीजमेंट आ जाते हैं, समझ गए? बताओ कौन उनको जो है मैं इग्नोर करता हूं, क्योंकि मैंने बताया आपसे मैं हेट नहीं करता उनको। <clears throat> उनको इग्नोर करो, उनका एग्जिस्टेंस मानने को भी मैं तैयार नहीं हूं। इवन अगर हमारे यहाँ रिक्रूटमेंट चलता है, मैं उन लोगों का एक्सपीरियंस काउंट नहीं करता हूं, साफ बात। हमारी जो टीम है, जितने भी वो जानते हैं या फिर कोई नए लोग अगर आना चाहते हैं, उनको फ्रेश सैंपल देना पड़ता है। तो भैया जो है वो है, क्या करा जाए यार, जिंदगी में एटीट्यूड जो है बड़ी मुश्किल से बनता है यार, इसको नहीं छोड़ूंगा, भले ही साला यूट्यूब से निकाल दो, दुनिया से निकाल दो, कहीं से भी, एटीट्यूड सेम रहेगा, जैसा अभी तक था वैसा ही आगे भी रहेगा।